गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका करंट अफेयर डेली अपडेट्स में। ये हमारी है वीडियो नंबर सेवन। चलिए शुरू करते हैं आज का प्रश्न। देखिए, पहला प्रश्न है mid day meal. Mid day meal योजना हाल ही में चर्चा में थी, चर्चा में। तो इसके बारे में बताना है कि यह है मध्याह्न भोजना योजना, भोजन योजना 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में शुरू हुई थी। दूसरी स्टेटमेंट है, यह योजना राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 को कवर करेगी। तो बताइए कौन सी सही है? इसका सही उत्तर होगा सी, दोनों स्टेटमेंट हमारी सही हैं। व्याख्या देखिए, केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने मध्याह्न योजना, मध्याह्न भारत भोजन योजना के तहत छात्रों को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से मौद्रिक सहायता प्रदान देने को मंजूरी दे दी है। कोरोना के चक्कर में स्कूल तो लग नहीं रहे हैं तो मिड डे मील योजना भी नहीं है, तो उनको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किया जाएगा पैसों का। Mid day mid day meal योजना से 11.8 करोड़ पात्र छात्रों को लाभ होगा। प्राथमिक शिक्षा के लिए के लिए पोषण सहायता का राष्ट्रीय कार्यक्रम 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को देश के 2408 ब्लॉकों में नामांकन बढ़ाने, प्रतिधारण, उपस्थिति में सुधार और शिक्षा की गुणवत्ता, पोषण स्तर में सुधार के लिए केंद्र प्रायोजित योजना थी। यह भी इंपॉर्टेंट है पॉइंट। यह योजना राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 द्वारा कवर की गई है। अगला प्रश्न, विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस, विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस वर्ल्ड मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे किस दिन मनाया गया बताइए? इसका सही आंसर होगा सी, 28 मई को। इसकी व्याख्या, मासिक धर्म स्वच्छता दिवस एक वैश्विक आंदोलन है जो मासिक धर्म को सामान्य करने के लिए प्रया, का प्रयास है। इसकी शुरुआत जर्मन गैर लाभकारी संगठन यानी एनजीओ वाश यूनाइटेड द्वारा की गई थी। यह पहली बार 2014 में मनाया गया। 28 मई को ही क्यों मनाया गया, इसका भी एक फैक्ट है कि यह क्यों मनाया जाता है, क्योंकि यह औसत मासिक धर्म चक्र पर प्रकाश डालता है। महिलाओं को 28 दिन के बाद मासिक धर्म शुरू होता है और यह औसतन 5 दिन तक चलता है, इसीलिए हमने 28 और 5 इसी तिथि को चुना। इस दिन का उद्देश्य मासिक धर्म से जुड़ी वर्जनाओं यानी टैबू, चुप्पी तोड़ना, नकारात्मक सामाजिक मानदंडों को बदलना है। इस वर्ष की थीम, थीम देख लीजिए, मासिक धर्म स्वच्छता और स्वास्थ्य में कार्रवाई और निवेश, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, ब्लैक बक हाल ही में खबरों में था, इसके बारे में कथन, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अनुसार काला हिरण अनुसूची एक में शामिल है। आईयूसीएन की रेड डाटा बुक में इसे लुप्त प्राय यानी एंडेंजर्ड माना गया है। बताइए कौन सी स्टेटमेंट सही है? इसका आंसर होगा ए, केवल एक। पहली स्टेटमेंट सही है, लुप्त प्राय नहीं, यह वल्नरेबल है।
नवीनतम जनसंख्या जन जनगणना के अनुसार पिछले छः वर्षों में ओडिशा में काले हिरणों की आबादी दुगनी हो गई है। काले हिरण राज्य के दक्षिणी भाग केवल गंजम गंजम जिले में पाए जाते हैं, जहां पर जनगणना की गई थी। ओडिशा और गंजम जिले में इसे कृष्ण सार मृग के नाम से जाना जाता है। ब्लैक बक वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972 में अनुसूची एक में का जानवर है और रेड डाटा बुक में इसे कमजोर यानी वल्नरेबल वल्नरेबल माना गया है। अगला प्रश्न, हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा पर्व कौन सा पर्वतारोही है जिसने 26 घंटों में एवरेस्ट पर चढ़ाई करके दुनिया की सबसे तेज चढ़ाई करने वाली बन गई हैं? सांग यिन हंग या फूजो जंगम ला, संतोष यादव, बछेंद्री पाल, बताइए। सही उत्तर होगा इसका ए। हांगकांग के पर्वतारोही सैन सिंह हंग ने 26 घंटों में ये चढ़ाई करके महिला, दुनिया की पहली महिला बन गई है जिसने तेज एवरेस्ट की चढ़ाई की है। सैंग ने अपने तीसरे प्रयास में 24 घंटे और 50 मिनट में रिकॉर्ड समय में अट्ठासी सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर की चढ़ाई की। पहले 2017 में सैंग शीर्ष पर चढ़ने वाली पहली हांगकांग की महिला भी बनी थी। उस उन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा? फुंजो झांगमू लामा, नेपाल की थी ये। इन्होंने उनतालीस घंटे छः मिनट में चढ़ाई पूरी की थी। विश्व तल से विश्व में समुद्र तल से सबसे ऊंचा पर्वत हिमालय के महालंगूर हिमालय उपश्रेणी में स्थित है। चीन नेपाल की सीमा पर है। इसकी बर्फ़ की ऊंचाई अट्ठासी सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर है, जो हाल ही में 2020 में नेपाल और चीन के दर्ज की थी। इसमें और जैसे माउंट एवरेस्ट, ल्होत्से, मकालू, चो आयु, ये विश्व की छः सबसे चोटियों में से चार हैं। ये चार तो इसी श्रेणी में है। किस श्रेणी में? महालंगूर हिमालय की श्रेणी में। अगला प्रश्न, हाल ही में कोरोना वायरस से संबंधित डीएनए टीके डीएनए टीके का आविष्कार हुआ है, चर्चा में था। इसके संबंध में देखते हैं। डीएनए वैक्सीन थर्मली रूप से स्थिर है, यानी टेम्परेचर यानी ताप के हिसाब से यह स्थिर है, और इससे इन टीकों को कोल्ड चेन यानी जैसे आजकल जो टीके हैं उनको ठंडे वातावरण में रखा जाता है, इस इनको कोल्ड चेन की ज़रूरत नहीं है। अगली स्टेटमेंट, अधिकांश उपलब्ध टीके जो आजकल अधिकांश उपलब्ध टीके हैं वे डीएनए स्ट्रैंड पर आधारित हैं। बताइए कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। इसका ये आंसर होगा केवल एक। ये जो आजकल जो हम अभी वैक्सीन लग रही है वो डीएनए नहीं, वो आरएनए पर आधारित है। ये डीएनए वाली अब बनी है।
ताइवान के शोधकर्ताओं ने कोरोना वायरस स्पाइक प्रोटीन के डीएनए का प्रयोग करके एक टीका विकसित किया है। चूहे और हैमस्टर पर इसकी प्रभावी परीक्षण किया गया है। यह तरीका एमआरएनए टीकों से अलग है। डीएनए टीकों पर आमतौर पर कोशिकाओं में पहुंचाना मुश्किल होता है, लेकिन national health research institute Taiwan के शोधकर्ताओं ने ऐसा करके दिखाया इलेक्ट्रोपोरेशन के से मदद से। डीएनए वैक्सीन थर्मली रूप से स्थिर है। ऐसे कोल्ड ऐसे टीकों को कोल्ड चेन की ज़रूरत नहीं होती। S A R S CoV two ये वायरस है के खिलाफ लंबे समय तक चलने वाली न्यूट्रोलॉजी एंटीबॉडी के स्तर को, उच्च स्तर को प्रेरित करता है। देखिए, यह तकनीक जो है Zika, H I V one, Ebola, influenza जैसे के संक्रमणों के इलाज में भी प्रभावी हुई है। अधिकांश उपलब्ध टीके एम आर एन ए किस्म पर आधारित हैं। अगला प्रश्न, कोविड नाइन्टीन निम्नलिखित में से किस संस्थान ने कोविड नाइन्टीन वायरस में प्रमुख प्रोटीन की संरचना का खुलासा कर दिया? ये रिवील मतलब इन्होंने संरचना बनाई है कोविड वायरस की। बताइए, आईआईटी मुंबई, मद्रास, कानपुर या मंडी? सही उत्तर होगा डी, आईआईटी मंडी। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मंडी के शोधकर्ताओं ने कोविड नाइन्टीन वायरस के प्रमुख प्रोटीन की संरचना का खुलासा किया है। कोविड प्रोटीन संरचना कार्रवाई के तरीके और कोविड रोग प्रसार और गंभीरता में इसकी भूमिका को समझने में मदद करेगी। देखिए, इस संरचना में क्या पाया गया, सोलह गैर संरचनात्मक प्रोटीन, एनएसपी यानी नॉन स्ट्रक्चरल प्रोटीन, सोलह है, एक से सोलह तक। जो एनएसपी वन है वही रोजन रोग जनकता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी वायरस की बीमारी को पैदा करने में भूमिका निभाता है। इसे होस्ट शट ऑफ फैक्टर भी कहते हैं, जो क्या करता है, सेल के प्रोटीन को बाधित करता है जाकर। देखते हैं आपकी कोविड कोरोना के लेकर कितनी जानकारी है। इस पेज को पढ़िए और तीन प्रश्नों के उत्तर दिए कमेंट बॉक्स में कि यह किस वायरस से होता है, डब्ल्यू एच ओ ने इसको कब महामारी घोषित किया और यह किस जूनोटिक है या नहीं है, यानी किससे फैलता है। अगला प्रश्न, बशर अल असद, बशर अल असद अभी री इलेक्ट हुए हैं प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति किस देश के? इराक, सीरिया, जॉर्डन, लेबनान। बताइए। इसका सही उत्तर होगा बी, सीरिया के। ये है सीरिया, मैप में देख लेते हैं। इसके साथ साथ लगता है इराक, नॉर्थ में टर्की, जॉर्डन, वेस्ट बैंक नहीं है, इजराइल, इजराइल से इसकी लगती है यहाँ पर, और लेबनान, और इधर भूमध्य सागर।
वह 1971 से 2000 तक सेवा करने वाले अपने पिता के उत्तराधिकारी हैं, जो 2000 से राष्ट्रपति बने हुए हैं और 19वें राष्ट्रपति बने। सीरिया पश्चिमी एशिया में स्थित एक देश है। भूमध्य सागर तो उत्तर में तुर्की, पूर्व में इराक, दक्षिण में जॉर्डन, दक्षिण पश्चिम में इजराइल और लेबनान इसकी सीमा साझा करते हैं। उपजाऊ मैदानों, ऊंचे पहाड़ों और रेगिस्तानों के लिए जाना जाता है। इस देश में कुर्द, सीरियाई अरब, तुर्कमेन्स, अर्मेनियाई, असीरियन, सर्कसियन, मैंडियन और ग्रीक जैसे जातियां हैं। अरब सबसे बड़ा जातीय समूह है इसमें और सुन्नी सीरियाई भूमि पर सर्वाधिक बड़ा धर्म है। सीरिया एक एकात्मक गणराज्य है जिसमें चौदह राज्यपाल भी हैं। यह एकमात्र देश है जो राजनीतिक रूप से बाथवाद का समर्थन करता है। यह संयुक्त राष्ट्र और गुट निरपेक्ष आंदोलन का सदस्य है। अरब लीग और इस्लामिक सहयोग संगठन ने नवंबर 2011 में सीरिया को निलंबित कर दिया था। हाल ही में फास्टैग सिस्टम चर्चा में था। फास्टैग सिस्टम, इसके बारे में कथन। राष्ट्रीय राजमार्गों पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से टोल संग्रह के लिए इसे राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह कार्यक्रम के तहत रखा गया, सही है। सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करके इन टैगों को 25 मीटर दूरी से ही पता लगाया जा सकता है, जो कि कार की अगले वाले शीशे पर लगा होता है फास्टैग। बताइए कौन सी स्टेटमेंट ठीक है? इसका आंसर होगा केवल एक। देखिए ये सूक्ष्म तरंगों का तरंगों का नहीं, रेडियो तरंगों का प्रयोग करता है। N H N H A I ने किसी भी समय प्रति वाहन प्रतीक्षा समय को 10 सेकंड तक कम करने के लिए गाइडलाइन जारी की है, इसीलिए ये न्यूज़ में था। गाइडलाइन जारी की है। गाइडलाइन के मुताबिक टोल प्लाजा पर एक पीली लाइन पीक आवर्स में भी वाहन की वेटिंग लाइन को 10 मीटर से कम हो जाएगी। एक पीली लाइन बनाई जाएगी टोल प्लाजा पर, वाहन की जो लाइन है वो 10 मीटर 100 मीटर सॉरी 100 मीटर से कम होगी। यदि कतार 100 मीटर से अधिक है तो सामने वाले उससे आगे वाले जो वाहन है कोई, वो बिना टोल चुकाए गुजरेंगे। अच्छी बात है। भारत में यह इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह प्रणाली एन एच I द्वारा संचालित है। यह सीधे प्रीपेड और इसे जुड़े बचत खाते से टोल भुगतान के लिए रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन RFID तकनीक का प्रयोग करता है। टैग वाहन की विंड स्क्रीन पर विंड स्क्रीन पर चिपका होता है और लेन देन के लिए बिना रुके टोल प्लाजा के माध्यम से ड्राइव करने में सक्षम बनाता है। IOC, BPCL और HPCL ये तेल विपणन कंपनियां हैं, इन्होंने भी हाल ही में फास्टैग के उपयोग के लिए 2019 में MOU हस्ताक्षर किए थे। सरकार द्वारा ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों द्वारा सेवाओं के मूल्यांकन के लिए एक जांच पैनल पैनल बिठाया था। यह पैनल किसे अपनी रिपोर्ट सौंपेगा? प्रधानमंत्री, जीएसटी परिषद, आरबीआई या संसद? बताइए।
इसका सही उत्तर है बी, जीएसटी परिषद। सरकार ने जीएसटी लगाने के लिए ऑनलाइन गेमिंग द्वारा सेवाओं के मूल्यांकन की जांच के लिए राज्य मंत्रियों का एक पैनल गठित किया है। वे कैसीनो और रेस कोर्स द्वारा सेवाओं की भी जांच करेंगे। होगा क्या इसमें, वो ऑनलाइन गेमिंग का देखेंगे कि वो जीएसटी कौन कौन सी सुविधाएं दे रहे हैं और उस हिसाब से जीएसटी लगाया जाएगा। पैनल में सात सदस्य शामिल होंगे। गुजरात के उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल, महाराष्ट्र, ये स्टेट्स याद कर लो बस, गुजरात, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, गोवा और कर्नाटका। पहले छः पहले छः महीने में केंद्रीय वित्त मंत्री की अध्यक्षता वाली जीएसटी परिषद को अपनी रिपोर्ट सौंपेगा, जिसमें राज्य के वित्त मंत्री शामिल होंगे। वर्तमान में कैसीनो, घुड़सो घुड़दौड़, ऑनलाइन गेमिंग जैसी सेवाओं पर अठारह प्रतिशत जीएसटी लगता है। अब पैनल इन सेवाओं के मूल्यांकन का तरीका तय करेगा। निम्नलिखित से किस संस्थान ने स्मार्ट कपड़े का डिज़ाइन किया है जो गति और मुद्रा को मापते हैं? एमआईटी, मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान, स्टैनफोर्ड, कोलंबिया या हार्वर्ड? बताइए। हार्वर्ड। ये उत्तर होगा इसका एमआईटी ने। एमआईटी के शोधकर्ताओं ने दिखाया कि उनके कपड़े चीज़ों को निर्धारित करते हैं, जैसे कि व्यक्ति बैठा है, चल रहा है या कोई विशेष मुद्रा में है। एमआईटी के computer science and artificial intelligence lab के समूह ने बताया कि उनके कपड़ों का इस्तेमाल एथलेटिक प्रशिक्षण और पुनर्वास के लिए किया जाएगा। ये कपड़े रोगियों की अनुमति के साथ सहायता देखभाल सुविधाओं में निवासियों के स्थान की निगरानी में भी मदद कर सकता है। यह निर्धारित करेगा कि व्यक्ति गिर गया है या बेहोश तो नहीं है। Global annual to decadal climate update, global annual to decadal climate update was released by, किसके द्वारा रिलीज की गई? यूएनईपी, विश्व प्रकृति संगठन, विश्व बैंक या विश्व मौसम विज्ञान संगठन? बताइए। सही उत्तर होगा डी, डब्ल्यूएमओ द्वारा। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नेतृत्व में यूनाइटेड किंगडम के मौसम कार्यालय द्वारा ग्लोबल एनुअल टू डिकेडल दस वर्षीय जलवायु अद्यतन जारी किया गया। इसके अनुसार दुनिया 2021 और 25 के भीतर अस्थायी रूप से डेढ़ वन पॉइंट फाइव सेल्सियस वार्मिंग के निशान को पार कर जाएगी। यह हाईलाइट करता है कि वार्षिक वार्षिक औसत वैश्विक तापमान की 40 प्रतिशत संभावना है कि वह पूर्व औद्योगिक तापमान जो कि से डेढ़ डिग्री सेल्सियस से अधिक हो जाएगी, जो कि हमारा पेरिस जलवायु समझौते का की सीमा है। 2021 और 25 की अवधि में एक वर्ष के रिकॉर्ड गर्म होने का 90 प्रतिशत चांस है, यानी 21 से 25 कोई एक वर्ष जो है वो सब अब तक का सबसे गर्म वर्ष होने वाला है। वार्षिक औसत वैश्विक तापमान 2021 से 25 के बीच पूर्व औद्योगिक स्तरों की तुलना में कम से कम एक डिग्री अधिक गर्म होगा। अगला प्रश्न, Seven lessons from Everest expedition learning from life and business book है, यह किसके द्वारा लिखी गई है? आदित्य गुप्ता, जगत सिंह नेगी, प्रेमलता अग्रवाल या मालवत पूर्ण? इसका सही उत्तर होगा ए, आदित्य गुप्ता। आप साथ के साथ आंसर करते रहिए और अपना स्कोर ज़रूर कमेंट करें प्लीज़। दिल्ली के एक उद्यमी और पर्वतारोही आदित्य गुप्ता ने हाल ही में जारी किताब seven lessons from Everest expedition learning from life and business की बिक्री, ये न्यूज़ में क्यों है ये देखिए, क्योंकि इसकी बिक्री से जो आय प्राप्त होगी वो कोविड नाइन्टीन राहत के लिए एक करोड़ रुपए जुटाने के लिए लक्ष्य रखा है इसका। ढाई सौ पृष्ठों की फैली तीन साढ़े तीन सौ छवियाँ हैं छवियाँ हैं इस पुस्तक में। किताब से होने वाली आय जो है वो N G O child rights and you C R Y cry N G O है उसमें जाएगी और यह चाइल्ड राइट्स के लिए इस राशि का यूज़ होगा। अलका रघुवंशी हाल ही में निधन हो गया उनका, किससे संबंधित थी? कला और लेखक, राजनीति, अभिनेत्री या वैज्ञानिक? बताइए। इसका उत्तर होगा ए, कला और लेखक। ये है प्यारी सी दिखने वाली अलका। लेखक और कला क्यूरेटर अलका रघुवंशी का निधन हो गया। वह भारत की पहली प्रशिक्षित कला क्यूरेटर थी जिन्होंने गोल्ड स्मिथ कॉलेज लंदन और ऑक्सफोर्ड में आधुनिक कला संग्रहालय में प्रशिक्षण प्राप्त किया। उन्होंने 25 से अधिक प्रमुख प्रदर्शनियों को क्यूरेट और डिज़ाइन किया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारत की पहली उड़ान महिला उड़ान प्रशिक्षण इंजीनियर बनी? First women flight test engineer. Preeti Sinha, Akanksha Arora, Usha Rao Munari या आश्रिता वी ओलेटी? बताइए। सही उत्तर होगा D, Ashrita V Oleti. Squadron leader Ashrita V Oleti भारतीय वायुसेना की पहली और एकमात्र महिला हैं जो इस भूमिका के लिए योग्य हैं और एक उड़ान प्रशिक्षण इंजीनियर के रूप में हैं। वे सशस्त्र बलों में शामिल होने से पहले विमान और हवाई प्रणालियों के मूल्यांकन की जिम्मेवार होंगी। कर्नाटका की हैं। कर्नाटका की मूल आवासी आश्रिता वी ओलेटी ने तरतालीसवें उड़ान प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में भाग के रूप में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। हमारे एयर चीफ मार्शल हैं राकेश कुमार भदौरिया। और वायुसेना की स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932, मुख्यालय है नई दिल्ली। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड आईएनसीबी का अध्यक्ष चुना गया है? K R Gauri, Jagjit Pawadia, Eric Carle या सुशील चंद्र? बताइए। यह है उनकी फ़ोटो। हमारा आंसर है बी, जगजीत पवाड़िया। जी हाँ, फ़ोटो देखकर नाम का अंदाज़ा नहीं लगाना चाहिए। एरिक कार्ले एक ऑथर थे। सुशील चंद्र हमारे ईसीआई हैं, इलेक्शन कमीशन। भारत के पूर्व नारकोटिक्स आयोग और भारतीय राजस्व सेवा सीमा शुल्क के एक सेवानिवृत्त अधिकारी जगजीत पवाड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है। वह वियना स्थित संगठन का नेतृत्व करने वाली पहली भारतीय और पद संभालने वाली दूसरी महिला होंगी। इससे पता चलता है कि जो आईएनसीबी का जो वो एच क्यू यानी हेड क्वार्टर है वो है वियना में। हाल ही में वन धन योजना चर्चा में थी इसके बारे में। इसे 14 अप्रैल 2018 को लॉन्च किया गया था। इसे ट्राइफेड द्वारा लागू किया गया। वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय परिवर्तन मंत्रालय इसके कार्यान्वयन के लिए जिम्मेवार है। बताइए कौन सा सही कथन है? इसका उत्तर होगा ए। यह वन पर्यावरण और वन मंत्रालय नहीं, ministry of tribal affairs, ministry of tribal affairs द्वारा इसका इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा। ट्राइफेड भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास संघ जनजातीय कार्य मंत्रालय द्वारा नीति आयोग, न्यूज़ में क्यों थी? नीति आयोग द्वारा उनतालीस जनजातीय आकांक्षात्मक जिलों में वन धन योजना के तहत वन धन विकास केंद्र पहल के कार्यान्वयन के लिए नीति आयोग के साथ साझेदारी करने जा रही है। कौन कौन से राज्य के डिस्ट्रिक्ट होंगे? आंध्र प्रदेश, असम, छत्तीसगढ़, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ओडिशा, तेलंगाना और त्रिपुरा। चौदह अप्रैल 2018 को लॉन्च किया गया, ट्राइफेड द्वारा लागू किया गया। वन धन स्टार्टअप देश की आदिवासी आबादी के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए वन धन केंद्र स्थापित करने में मदद करते हैं। यह न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी के माध्यम से लघु वनोज वनोपज के विपणन के लिए तंत्र और एमएफपी के लिए मूल्य श्रृंखला के विकास का एक घटक है। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार, N E N I, Annie पुरस्कार किसने जीता? हरे कृष्ण मेहताबी, शंकर लाल पुरोहित, सी एन आर राव या नूरा अल मत्रोशी? बताइए। सही उत्तर होगा इसका C N R Rao. Noura Al Matrooshi कौन है आप बताइए मुझे कमेंट करके, ये भी हाल ही में न्यूज़ में थी। सी भारत, भारत रत्न भी है इनके पास। Bharat Ratna professor C N Rao, C N R Rao को अक्षय ऊर्जा स्रोत और ऊर्जा भंडारण के लिए अनुसं-, के में अनुसंधान के लिए राष्ट्रीय एनी पुरस्कार प्राप्त हुआ, जिसे एनर्जी फ्रंटियर यानी ई एफ पुरस्कार भी कहा जाता है। राव एक भारतीय रसायनज्ञ हैं जिन्होंने मुख्य रूप से सॉलिड स्टेट और स्ट्रक्चरल केमिस्ट्री में काम किया। प्रोफेसर राव पूरी मानव जाति के लाभ के लिए ऊर्जा के एकमात्र स्रोत के रूप में हाइड्रोजन ऊर्जा पर काम कर रहे हैं।
जो ई एफ पुरस्कार है वो इन्हें धातु ऑक्साइड, कार्बन नैनोट्यूब, अन्य सामग्रियों और द्विआयामी प्रणाली पर उनके काम के लिए प्रदान किया गया, जिसमें graphene, boron, nitrogen, carbon hybrid सामग्री और molybdenum sulphide M O S two ऊर्जा अनुप्रयोग और हरे हाइड्रोजन यानी ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन के लिए शामिल है। ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन विभिन्न प्रक्रियाओं के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। इसमें सौर और पवन ऊर्जा से उत्पादित बिजली द्वारा सक्रिय पानी, थर्मल और इलेक्ट्रोलिसिस का फोटो फोटो डिसोसिएशन शामिल है। इसको ऊर्जा अनुसंधान में नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। गोल्डन वीज़ा योजना हाल ही में चर्चा में थी, यह किस देश द्वारा दी जाती है? Golden visa scheme Saudi Arab, UAE, Bharat, America या चीन, बताइए। सही उत्तर होगा बी, यूएई, संयुक्त अरब अमीरात द्वारा। बॉलीवुड के एक अभिनेता को दी गई थी हाल ही में, इसलिए न्यूज़ में थी। गोल्डन वीज़ा प्रणाली अनिवार्य रूप से निम्नलिखित समूहों से संबंधित लोगों को दीर्घकालिक निवास पाँच या दस वर्ष अब प्रदान करती है। कौन कौन? निवेशक, उद्यमी, उत्कृष्ट प्रतिभा वाले व्यक्ति जैसे शोधकर्ता, चिकित्सा पेशेवर, वैज्ञानिक, ज्ञान क्षेत्रों के भीतर या उल्लेखनीय छात्र। वीज़ा का मुख्य लाभ है सुरक्षा। दस साल के वीज़ा के लिए निवेश कोष या कंपनी के रूप में ई ए ई डी यानी जो वहाँ की करेंसी है दिरहम में कम से कम दस मिलियन मूल्य के सार्वजनिक निवेश वाले निवेशक आवेदन प्राप्त कर सकते हैं। लंबी अवधि के वीज़ा के लिए धारक के पति पत्नी, बच्चों, कार्यकारी निदेशक, सलाहकार भी शामिल होंगे। असाधा असाधारण हाई स्कूल विश्वविद्यालय के छात्र पाँच साल के लिए रेजिडेंसी वीज़ा के पात्र हैं। देखिए ये जो पिक्चर है ये हाल ही में बहुत न्यूज़ में थी। मैसूर में चेचक के टीके से संबंधित तीन महिलाओं का उन्नीसवीं सदी का एक चित्र, जिसे कि भारत में चिकित्सा के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण वैज्ञानिक चित्रों में से एक के रूप में वायरल हुआ यह। यह चित्र किसके द्वारा बनाया गया था? Pablo Picasso, Vincent van Gogh, Claude Monet या थॉमस हिक्की, बताइए। ये सब अठारहवीं सदी, उन्नीसवीं सदी के पेंटर्स हैं। आंसर होगा डी, थॉमस हिक्की द्वारा। माना जाता है कि 1805 में आयरिश मूल के कलाकार थॉमस हिक्की द्वारा चित्रित किया गया था। इसे शुरुआत में नृत्य करने वाली लड़कियां वेश्याओं के चित्र माना जाता था, लेकिन पेंटिंग में भारत की पहली वैक्सीन ड्राइव में एक को दर्शाया गया है, जिसमें वडियार राजवंश की महिलाओं के साथ हिक्की के लिए पोज दिया। ये महिलाएं वैक्सीनेशन के लिए पोज दे रही थी।
चेचक चेचक टीकाकरण कार्यक्रम में भागीदारी को बढ़ावा देने और निशान के साथ, निशान, वो वो औरत निशान दिखा रही है उसमें, महिलाओं को प्रस्तुत करने के लिए कैनवास को कमीशन किया गया। चेचक चेचक क्या है? एक तीव्र संक्रामक रोग है जो वेरियोला वायरस के कारण होता है। सत्रह सौ छियानवे में एडवर्ड जेनर द्वारा चेचक का टीका विकसित किया गया। चौदह जून 1802 को एना डस्ट हॉल, एक एंग्लो इंडियन बच्चा, भारत में पहला व्यक्ति था जिसे यह टीका दिया गया। और इस टीके में क्या था? काउ पॉक्स। चेचक को बोलते हैं स्मॉल पॉक्स। तो उसी स्मॉल पॉक्स का एक चचेरा भाई, चेचक का चचेरा भाई काउ पॉक्स वायरस था, उसे टीके टीके में इस्तेमाल किया गया। भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान उड़ीसा हाल ही में चर्चों में था। यह पूर्व, इसके कथन देखते हैं, यह पूर्व में बंगाल की खाड़ी के साथ ब्राह्मणी बैतर बैतरानी के मुहाना क्षेत्र में स्थित है। ओडिशा के केंद्रपाड़ा जिले में भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे बड़ा मैंग्रोव रन है, वन है। इसे उन्नीस सौ अट्ठानवे में राष्ट्रीय उद्यान और 2002 में यूनेस्को द्वारा रामसर स्थल घोषित किया गया। बताइए कौन सा सही है? इसका सही उत्तर होगा सी। दूसरा कथन गलत है क्योंकि यह सबसे बड़ा नहीं, दूसरा सबसे बड़ा है, सेकंड बिगेस्ट। पहला तो आपको पता ही होगा, सुंदरवन। भितरकनिका में चक्रवात यास से सैकड़ों पेड़ गिर गए, इसीलिए न्यूज़ में था। ओडिशा के केंद्रपाड़ा जिले में भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। हालांकि चक्रवात से क्षेत्र की रक्षा, जो मैंग्रोव वन है वो चक्रवात से रक्षा ही तो करते हैं, वो तेज़ी से लुप्त हो रहे हैं। यह पूर्व में बंगाल की खाड़ी उसके साथ ब्राह्मणी और बैरानी में मुहाना क्षेत्र में स्थित है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में से राष्ट्रीय उद्यान और 2002 में इसे रामसर साइट घोषित किया गया। गिहरमत्था समुद्री तट बीच भी इसके पूर्व में है, जो कि ओलिव रिडले समुद्री कछुओं की सबसे बड़ी कॉलोनी है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश में टक, तख्ता पलट हुआ, कू कू हुआ? Mali, Congo, Niger, Burkina Faso. इसका उत्तर होगा ए, माली में। देखिए हाल ही में माली में तख्ता पलट का सामना करना पड़ा। उसके जो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री थे उसको सेना ने गिरफ्तार कर लिया। मानी एक माली एक पश्चिमी अफ्रीकी राष्ट्र है, राजधानी है बोमाको, राजधानी है इसकी बोमाको, जो ज़्यादातर सहारन और सहेलियन, साहेल रीजन भी वहीं पर है अफ्रीका में। नाइजर नदी इसके बीच में बहती है, जो नील और कोंगो के बाद अफ्रीका की सब, तीसरी सबसे बड़ी नदी है। देखिए यह है माली, साथ में लगते हैं अल्जीरिया, नाइजर, मॉरिटानिया, सेनेगल और गिनिया। और यह है बुर्किना फासो। आप बुर्किना फासो की कैपिटल बताइए मुझे क्या है कमेंट में बॉक्स कमेंट में करके। दोस्तों ये था आज का लास्ट प्रश्न। धन्यवाद।